177 साल पहले स्थापित की गई railway लाइन को आज दुनिया के सबसे बड़े rail नेटवर्क में से एक के रूप में माना जाता है। हर रोज लाखों लोग train से सफर करते हैं। आपने भी train में कई बार सफर किया होगा, लेकिन क्या आपने कभी गौर किया है, इसके कुछ नियम हैं जो खास तौर पर यात्रियों के लिए बनाए गए हैं, जिनसे लोग अनजान हैं, जिनके बारे में जानना महत्वपूर्ण है। आप भी जरूर जान लें। चलती train में अलार्म की चेन न खींचें। प्रत्येक कोच के दरवाजों के पास आपातकालीन अलार्म चेन देखी होगी। इसे देखकर लगभग हर किसी के मन में यही आता है कि क्यों ना एक बार इस चेन को खींचा जाए। लेकिन आपको मालूम होना चाहिए कि ये ऐसा करने से आपको काफी परेशानी का सामना करना पड़ सकता है। भारतीय railway के नियम के मुताबिक अलार्म चेन को केवल आपात स्थिति में खींचने की अनुमति होती है, जैसे कि चिकित्सकीय आपात स्थिति, यात्री की सुरक्षा के लिहाज से खतरा, दुर्घटना या कोई बच्चा, बुजुर्ग या विकलांग व्यक्ति या फिर साथी छूट गया हो। जारी यात्रा के दौरान आप अपनी यात्रा को बढ़ा सकते हैं। कई बार ऐसा होता है कि यात्री को पीक सीजन के दौरान टिकट की अनुपलब्धता के कारण अपने असली डेस्टिनेशन तक के लिए आरक्षण नहीं मिल पाता। ऐसे में भारतीय railway ने अपने यात्रियों को एक नियम के साथ कवर किया है। अगर यात्री को मूल डेस्टिनेशन के लिए टिकट नहीं मिल पाता है तो वो उससे पहले स्टॉप के लिए टिकट बुक कर सकता है। फिर यात्रा के दौरान वे टीटीई के पास जाकर अतिरिक्त किराया देकर अपनी यात्रा को आगे बढ़ा सकते हैं। इसके बदले में टीटीई आगे की यात्रा के लिए टिकट जारी कर सकता है। लेकिन यहां ध्यान देने वाली बात है कि आपकी सीट अलग हो सकती है। मिडिल बर्थ नियम। भारतीय railway की train में मिडिल बर्थ को लेकर एक बहुत ही महत्वपूर्ण नियम है। बीच वाली बर्थ वो होती है जो ऊपर और नीचे की बर्थ के बीच में होती है और इन्हें सीलिंग से नीचे मोड़ने की जरूरत होती है। नियम के मुताबिक यात्री दिन के दौरान मिडिल बर्थ को फोल्ड नहीं कर सकते, क्योंकि लोअर और अपर बर्थ को सीट के रूप में इस्तेमाल किया जाता है। मिडिल बर्थ पर यात्री रात 10 बजे से सुबह 6 बजे तक ही सो सकते हैं। यदि कोई यात्री समय सीमा से अधिक सोता है तो निचली बर्थ वाले यात्री को यह अधिकार है कि वह आपको ऐसा करने से रोके। train छूटने पर दो स्टॉप नियम। अक्सर ऐसी दुर्भाग्यपूर्ण घटनाएं देखने को मिल ही जाती हैं जब यात्री अपने मूल बोर्डिंग स्टेशन से train में चढ़ने से चूक जाता है। ऐसे में यात्रियों को उचित मौका देने के लिए टू स्टॉप नियम बनाया गया है, जिसमें टिकट कलेक्टर उस सीट को किसी अन्य यात्री को पूरी यात्रा के अगले दो स्टॉप्स तक नहीं दे सकता। रात 10 बजे के बाद यात्रियों को ना हो परेशानी। train की यात्रा लंबी हो सकती है और यह सुखद हो और बोझिल न हो, इसके लिए जरूरी है कि यात्रा के दौरान यात्रियों को परेशानी न हो। सामान्य तौर पर रात 10 बजे के बाद यात्रियों को परेशान नहीं किया जा सकता और इसलिए टीटीई को भी निर्धारित समय से पहले ही टिकट की जांच करने के आदेश दिए गए हैं। एक और नियम यह है कि कोच में रात की रोशनी को छोड़कर सभी लाइटों को बंद करने की आवश्यकता होती है ताकि यात्री ठीक से आराम कर सकें। यही कारण है कि ट्रेनों में परोसा जाने वाला खाना भी रात 10 बजे के बाद नहीं परोसा जा सकता।
train में बिकने वाले पैकेज्ड फूड आइटम्स के दाम। यदि आप बस या हवाई जहाज में यात्रा करते हैं तो आपने देखा होगा कि उत्पादों की कीमतें अक्सर उनकी वास्तविक एमआरपी से बहुत अधिक होती हैं। लेकिन भारतीय railway के तहत ट्रेनों में ऐसा नहीं है। शासी निकाय ने ट्रेनों में पैकेज्ड फूड्स जैसे स्नैक्स, भोजन और पेय पदार्थों के मूल्य निर्धारण के संबंध में नियम तय किए हैं। यह सुनिश्चित करने के लिए है कि यात्रियों से अधिक शुल्क न लिया जाए और साथ ही उत्पाद कुछ गुणवत्ता मानकों को भी पूरा किया जाए। यदि कोई वेंडर इस तरह के अनैतिक आचरण करता पाया जाता है तो उसकी सूचना दी जा सकती है, जिसके बाद उस पर भारी जुर्माना लगाया जा सकता है या उसका लाइसेंस रद्द भी हो सकता है। train में तेज आवाज करने से बचें। भारतीय railway ने उन यात्रियों के लिए गंभीर दिशा निर्देश जारी किए हैं जो ट्रेनों में शांति से यात्रा करना चाहते हैं। उन्हें परेशान करने से बचने के लिए सभी यात्रियों से अपेक्षा की जाती है कि वे शोर के स्तर पर नियंत्रण रखें। अगर आप अपने फोन या किसी अन्य डिवाइस पर कोई वीडियो देख रहे हैं या संगीत सुन रहे हैं तो यह सलाह दी जाती है कि आप वॉल्यूम कम रखें या हेडफोन या ईयरफोन का उपयोग करें। यह भी सलाह दी जाती है कि फोन कॉल पर अपनी आवाज़ कम रखें ताकि अन्य यात्रियों को परेशानी ना हो। यह नियम तब बनाया गया था जब भारतीय railway को ऐसे लोगों के खिलाफ कई शिकायतें मिलीं जिन्होंने अन्य यात्रियों के लिए परेशानी पैदा की। इन नियमों का पालन करवाने के लिए on board travelling ticket examiner, TTE, catering staff और अन्य railway कर्मियों जिम्मेदारी सौंपी जाती है। ऐसी ही वीडियो देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें।